वेलकम बैक, आज के इस वीडियो में लोग ब्लॉक 3, यूनिट 4 के चेक यूर प्रोग्रेस 3 के 1 और 2 को डिसकस करने वाले हैं इसका 3rd पार्ट हमने पहले ही डिसकस कर दिया है जो की आपका जून 2022 में आया था तो हमसे request कर लिए जी कि बाकी के 2 पार्ट भी आप हमें समझा देंगे तो आज हम लोग बाकी के 2 पार्ट देखेंगे, देखिए बहुत ही आसान है बाकी के 2 पार्ट अगर आपको question number 3 में आ गया होगा, तो question number 1 और 2 करना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा तो चलिए solve करते हैं तो देखिए सबसे पहरी चीज़ जो आपको ध्यान अखनी है वो है इसका formula तो जो इसका formula होता है वो क्या होता है इसका जो formula होता है length of the curve का वो होता है आपका integration of limit a to b under root 1 plus dy over dx का square dx यह आपका formula होता है बस इसी formula में आपको values को put करना है तो देखिए आपका term क्या जिया क्या है y is equals to 3 minus x और देखिए यह आपकी value होती है a की और यह आपकी value होती है f of a की यानि कि उस a पर y की value क्या है और यह आपकी b की value और यह है आपकी f of b की value तो आपको limit में क्या यूज़ करना है a to b यानि कि आपका जो a की value है वो minus बने और जो b की value है वो 3 है तो यानि कि आपका जो length का formula बनेगा वो बनेगा l is equals to integration of minus 1 to 3 राइट अंडर रूट 1 प्लस अब दे की dy over dx की value मिका लेजे तो y की value यहां से कितनी है y is equals to आपका है 3 minus x तो dy over dx की value यहां से कितनी है जाएगी देखिए यह constant है यह तो 0 हो जाएगा और x का differentiation करेंगे तो 1 आएगा और यहां पर minus x है तो आपका क्या हो जाएगा minus 1 यानि कि आपका जो dy over dx की value हो आई minus 1 राइट अब minus 1 का aspire करेंगे तो आपको क्या मिलेगा 1 राइट और यह dx हो जाएगा 1 plus 1 2 under root 2 हो जाएगी जो की constant है तो आप क्या लिख सकते हैं root 2 को बहार लिख सकते हैं limit minus 1 to 3 dx राइट यह 1 dx रिजिए अब इसको integrate करेंगे तो आप क्या आजाएगा x राइट तो यहां से आपका जो आजाएगा answer वो आजाएका अंदर root 2 बहार होगा और यह हो जाएगा आपका x और limit कितनी हो जाएगी minus 1 से 3 राइट तो देखिए यह आपका कितना हो जाएगा? अंदर root 2 बहार हो जाएगा और x के जीए 3 राइट दिजिए upper limit minus lower limit lower limit की value already minus है तो minus minus plus हो जाएगा तो यहां से कितना हो जाएगा? 4 अंदर root 2 units यह आप cancer हो गया तो यह कितना असान था राइट तो आइटिंग आपको यह problem clear हो गई होगी अब अर्थे अपनी next problem कर जूकि यह आपका find the length of the curve y equals to 3 plus 1 upon 2x राइट चली score off कर देते हैं तो देखिए अब next question में y के value क्या रही है? y equals to दिया गया है आपको 3 plus 1 upon 2x तो जब इसको differentiate करेंगे x के respect में तो dy over dx की value क्या जाएगी? 3 तो constant x की value 0 जाएगी और 1 upon 2 constant इसका differentiation करेंगे तो क्या जाएगा? 1 तो यानि की dy over dx की value कितनी आ रही? 1 upon 2 और आपका length का जो formula होता है और क्या होता है? l is equals to integration of a to b under root 1 plus dy over dx का whole square dx right और दिखिये यहां से a की value कितनी है? 0 और b की value कितनी है? 2 तो आपकी जो limit हो गई वो हो गई आपकी limit 0 to 2 हो जाएगी right under root 1 plus 1 upon 2 का square करेंगे कितना हो जाएगा? 1 upon 4 dx की कितना हो गया? 5 upon 4 5 upon 4 यानि की under root 5 upon 4 तो यह कितना हो जाएगा? root 5 upon 2 तो इसको लिखिये under root 5 upon 2 हो जाएगा आपका और यह हो जाएगा integration of 0 to 2 dx या फिर 1 dx कह सकते हैं तो यहां पर फिर से x आजाएगा तो आपका जो formula बन जाएगा रूद 5 upon 2 x 0 to 2 हो जाएगा तो अपर लिमिट root 5 units यह आपका अंसर हो गया तो था थी यह बहुत असान तो इस तरी के आप problem को solve कर सकते हैं और अगर आपको अभी भी किसी भी step में किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो अब आप में बेजी जी कमेंट कर सकते हैं आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like करें share करें और अगर आपने माई चनल को भी तक subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe करें और हाँ bell icon में क्लिक करना ना मूले तकि आपको नेच वीडियो की notification सबसे पहले मिल सके Thank you